हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपको मेरा पहले ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आई तो कमेंट्स करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो संडे का दिन है और पहला Match खेलने हम लोग आए हुए हैं और शायद सुबह सुबह ज़्यादा बारिश हो गई इसलिए ग्राउंड गीला हो चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं तो ग्राउंड पूरा गीला हो चुका है और अभी Match शुरू होगा 1 घंटे में। तो आपको Match का भी पूरा रिपोर्ट बताएंगे, तो हमारे साथ बने रहिएगा। तो जैसा मैं आपको बताया था कि 8-8 ओवर का Match होगा और यहाँ पे 8-8 ओवर का Match होगा। तो हमारी टीम ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी की है। तो आपको दिखा देंगे, स्टम्प हमारा ये रहा और ये सारा ग्राउंड है। तो आपको दिखाते हैं पीछे से कैसा भी दिखता है। और ये हमारे पीछे, तो अभी पीछे तैयार हो चुका है। और ये Match जो होने जा रहा है 5-5 हज़ार पे होने जा रहा है। तो देखते हैं कौन सी टीम इस Match को जीतती है।
भागत रहा, भागत रहा, भागत रहा।
तो सर पहला इनिंग समाप्त हुआ तो हम लोग ने बनाए 75 रन, ठीक है। तो अभी दूसरा इनिंग चालू है, तो 75 रन का टारगेट दिए, देखते हैं तो क्या हो पाता है। तो आगे आप लोग बताएंगे इंशाल्लाह। तो हम लोग ये Match जीत चुके हैं। हम लोग ने बनाए थे 75 रन और जीत के लिए चाहिए था 76 का टारगेट था। तो इस Match को हम लोग ने 12 रनों से जीत लिया है। तो अच्छा लग रहा है Match जीतने के बाद, क्योंकि वो काफ़ी बड़ा Match था। तो आप लोगों को दिखाते हैं टीम मेंबर को।
तो हम लोग ये Match जीत चुके हैं और आज के मैन ऑफ the match है दिलशाद भाई।
दिलशाद बाबू।
कितना विकेट लिए दिलशाद?
अरे भाई खेल नहीं रहा था वो लोग, मतलब सब लोकल बंदे थे, आप बोल्ड हो रहे थे, मैं कर नहीं रहा था।
हाँ तो देखिए क्या बात है, 7 बोल्ड मारे, 7 बोल्ड कितना आसान बात नहीं होती, 7 बोल्ड मारे और बाकी बॉलर ने बॉलिंग ही नहीं किया है।
जो बात है,
तो हम लोग ने ऐसे ही Match जीत लिया।
स्टार बॉलर तो बॉल नहीं किया।
तो ये देखिए हमारे प्लेयर लोग खड़े हुए हैं सब। तो ये Match को हम लोग जीत चुके हैं। अब दूसरे Match का टॉस उड़ेगा। तो देखिए एक ग्राउंड में कितने सारे मैचेस होते हैं। ये देखो Cricket का क्रेज़ है ये मुंबई का, लाइन से विकेटें लगे हुए देख सकते हैं आप। तो मुंबई में ग्राउंड इतने सारे होने के बावजूद भी एक भी ग्राउंड खाली नहीं रहता है। तो दूसरे Match का आप लोग को बताएंगे। इस Match में मेरा भी प्रदर्शन अच्छा रहा। इस Match में मैंने तकरीबन पहले बैटिंग की और मैंने 12 गेंदों में 20 रन बनाए। फिर बॉलिंग में मैंने 2 ओवर में 10 रन देके 2 विकेट लिए। तो आपको अगले Match का भी बताएंगे। तो आप लोग को अच्छे से दिखाते हैं एकदम। चले गेंदबाज और इसको पुल कर दिया है 4 रनों के लिए सीमा रेखा के बाहर। तो आप बॉल देख सकते हो चौका। तो ये बॉल बाउंड्री के लिए, तो शॉर्ट बॉल दिया बल्लेबाज ने, इसको पुल कर दिया।
थोड़ा आगे ले, आगे ले, बहुत पीछे हो रहा है।